Welcome to next exam. आज है 26 अप्रैल 2023 और 26 अप्रैल 2023 से Current Affairs के जितने भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बन सकते हैं सारे हम इस वीडियो में डिस्कस करेंगे और हर क्वेश्चन से रिलेटेड इंपॉर्टेंट फैक्ट भी मैं आपको बताऊंगा, तो आप पूरा वीडियो बहुत ध्यान से देखिए। लास्ट में मैं आपसे क्वेश्चन पूछूंगा, उसका आंसर आपको कमेंट बॉक्स में बताना है। आज की इस वीडियो की Pdf File आप इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन से डाउनलोड कर सकते हैं। पीडीएफ आप हमारे Telegram ग्रुप से भी डाउनलोड कर सकते हैं। Telegram ग्रुप पर आपको सारी पीडीएफ एक साथ मिल जाएंगी और Telegram ग्रुप का लिंक मैंने इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दे दिया है, तो आप उस लिंक पर क्लिक करके Telegram ग्रुप ज्वाइन कर सकते हैं। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। पहला क्वेश्चन है, हाल ही में अंतर्राष्ट्रीय प्रतिनिधि दिवस कब मनाया गया है? तो अभी 25 अप्रैल को अंतर्राष्ट्रीय प्रतिनिधि दिवस मनाया गया। तो इस क्वेश्चन का बी ऑप्शन सही है। संयुक्त राष्ट्र में सदस्य राज्यों के प्रतिनिधियों और प्रतिनिधियों के कार्यों के बारे में जागरूकता बढ़ाने के लिए हर साल 25 अप्रैल को ये अंतर्राष्ट्रीय प्रतिनिधि दिवस मनाया जाता है। अच्छा, अप्रैल में अभी तक जितने भी इंपॉर्टेंट डे मनाए गए हैं सारे मैंने यहाँ पे लिख दिए। ये कई बार मैंने आपको रिवाइज करा दिए, एक बार फिर मैं आपको रिवाइज कराता हूँ, आप मेरे साथ साथ बोलिए। अभी 1 अप्रैल को आरबीआई का स्थापना दिवस मनाया गया था और 1 अप्रैल को ही उड़ीसा दिवस या उत्कल दिवस मनाया गया। 2 अप्रैल को विश्व ऑटिज्म जागरूकता दिवस मनाया गया। 4 अप्रैल को अंतर्राष्ट्रीय खान जागरूकता दिवस मनाया गया। 5 अप्रैल को अंतर्राष्ट्रीय समुद्री दिवस और अंतर्राष्ट्रीय विवेक दिवस मनाया गया। 6 अप्रैल को विकास और शांति के लिए अंतर्राष्ट्रीय खेल दिवस मनाया गया। 7 अप्रैल को विश्व स्वास्थ्य दिवस मनाया गया। 10 अप्रैल को विश्व होम्योपैथी दिवस मनाया गया और इस बार के विश्व होम्योपैथी दिवस की थीम थी वन हेल्थ वन फैमिली। 11 अप्रैल को राष्ट्रीय सुरक्षित मातृत्व दिवस और विश्व पार्किंसंस दिवस मनाया गया। 12 अप्रैल को मानव अंतरिक्ष उड़ान का अंतर्राष्ट्रीय दिवस मनाया गया। 14 अप्रैल को विश्व चगास रोग दिवस मनाया गया। 15 अप्रैल को विश्व कला दिवस मनाया गया। 16 अप्रैल को हाथी बचाओ दिवस मनाया गया। 17 अप्रैल को विश्व हीमोफीलिया दिवस मनाया गया। 18 अप्रैल को विश्व विरासत दिवस यानी कि वर्ल्ड हेरिटेज डे मनाया गया। ये इंपॉर्टेंट है, वर्ल्ड हेरिटेज डे। 19 अप्रैल को विश्व लीवर दिवस मनाया गया। 20 अप्रैल को चीनी भाषा दिवस मनाया गया। 21 अप्रैल को राष्ट्रीय सिविल सेवा दिवस मनाया गया। 22 अप्रैल को विश्व पृथ्वी दिवस मनाया गया। ये भी इंपॉर्टेंट है, वर्ल्ड अर्थ डे, ये 22 अप्रैल को मनाया जाता है। 23 अप्रैल को विलियम शेक्सपियर की जयंती मनाई गई।
और 24 अप्रैल को राष्ट्रीय पंचायती राज दिवस मनाया गया। तो अप्रैल में अब तक इतने इंपॉर्टेंट डे मनाए गए, ये आपको याद रखने हैं। अच्छा, आज के इस वीडियो का हम टारगेट रखते हैं 40 या लाइक का। तो अगर ये वीडियो आपको अच्छा लगता है, हेल्पफुल लगता है, तब आप इस वीडियो को लाइक और शेयर जरूर किया करो। और मैं आपको भी बोलता हूँ, डेली मॉर्निंग में उठकर सबसे पहले अपने लिए एक टारगेट फिक्स करो, चाहे छोटा सा ही टारगेट फिक्स करो, लेकिन डेली मॉर्निंग में उठकर सबसे पहले अपने लिए एक टारगेट फिक्स करो और फिर अपना पूरा दिन उस टारगेट को अचीव करने में लगा दो। आपकी लाइफ ऑटोमेटिकली अच्छी हो जाएगी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में कहाँ जीरो शैडो डे का अनुभव किया गया? तो जीरो शैडो डे इसका अनुभव अभी बेंगलुरु में किया गया। तो इस क्वेश्चन का सी ऑप्शन सही है। 25 अप्रैल को दोपहर में लगभग बारह बज के सत्रह मिनट पर बेंगलुरु में जीरो शैडो डे का अनुभव किया गया। जीरो शैडो डे का मतलब है अगर कोई चीज वर्टिकल खड़ी हुई है तो उसकी शैडो नहीं बनेगी, यानी कि जो सूर्य है वो सीधे के सीधे ऊपर है 90 डिग्री पर, जिससे कि कोई शैडो नहीं बनती। तो अभी 25 अप्रैल को दोपहर में बारह बज के सत्रह मिनट के अप्रॉक्स जीरो शैडो डे का अनुभव बेंगलुरु में किया गया। वैसे आपको पता है जो सूर्य होते हैं वो या तो उत्तर की तरफ होते हैं या फिर दक्षिण की तरफ होते हैं, लेकिन पूरा का पूरा वर्टिकल नहीं होते। लेकिन कभी-कभी ऐसी कंडीशन बनती है जब पूरा का पूरा वर्टिकल होते हैं। तो जीरो शैडो डे का अनुभव अभी बेंगलुरु में किया गया और कब किया गया? 25 अप्रैल को। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में कहा 900 फीट पर दुनिया के दूसरे सबसे गहरे ब्लू होल का खुलासा किया गया? तो अभी मैक्सिको में 900 फीट पर दुनिया के दूसरे सबसे गहरे ब्लू होल का खुलासा किया गया। तो इस क्वेश्चन का बी ऑप्शन सही है। अब मैक्सिको, तो ये है मैप में मैक्सिको। मैक्सिको की कैपिटल क्या है? Mexico City. इसकी करेंसी क्या है? मैक्सिकन पेसो। और मैक्सिको के प्रेजेंट टाइम पे प्रेसिडेंट कौन है? Andres Manuel Lopez Obrador. कौन है? Andres Manuel Lopez Obrador. Next question है, किस राज्य के मनाम दुराई मिट्टी के बर्तनों को जीआई टैग मिला? तो मनाम दुराई मिट्टी के बर्तन ये तमिलनाडु में है और इनको अभी जीआई टैग मिला है। तो इस क्वेश्चन का सी ऑप्शन सही है। तमिलनाडु में शिवगंगई जिले में मनाम दुराई एक जगह है, यहाँ के मिट्टी के बर्तन बहुत फेमस हैं, इनको अभी जीआई टैग मिला है। ये हैं मनाम दुराई के मिट्टी के बर्तन, इनको अभी जीआई टैग मिला। अब तमिलनाडु, तो ये है मैप में तमिलनाडु। तमिलनाडु की कैपिटल क्या है? चेन्नई। तमिलनाडु के चीफ मिनिस्टर कौन है? एम के स्टालिन। और तमिलनाडु की गवर्नर कौन है? आर एन रवि। अभी तमिलनाडु के कुम्भम अंगूर को जीआई टैग मिला है। तमिलनाडु के राज्यपाल ने ऑनलाइन जुए पर प्रतिबंध लगाने वाले विधेयक को मंजूरी दी।
अशोका लीलैंड ने तमिलनाडु में all women production line launch की है। भारत का पहला हाइब्रिड रॉकेट चेंगलपट्टू तमिलनाडु में लॉन्च किया गया और तमिलनाडु के मुख्यमंत्री ने पुदुमई पेन योजना के दूसरे चरण की शुरुआत की। अभी आरटीआई के जवाबदेही में सबसे खराब प्रदर्शन करने वाला राज्य तमिलनाडु रहा है। अच्छा, खाद्य सुरक्षा सूचकांक में तमिलनाडु टॉप पर रहा। मछलियों के उत्पादन में तमिलनाडु टॉप पर है। तमिलनाडु में आद्यपुरम त्योहार मनाया जाता है। जल्लीकट्टू का आयोजन तमिलनाडु में किया जाता है। तमिलनाडु ने तमिल थाई वस्तु को अपना राजकीय गीत घोषित किया है और तमिलनाडु में सत्यमंगलम टाइगर रिजर्व है। इसे अभी टी एक्स टू अवार्ड मिला था। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में मलेरिया उन्मूलन पर एशिया प्रशांत नेताओं का सम्मेलन कहाँ आयोजित किया गया? तो मलेरिया उन्मूलन पर एशिया प्रशांत नेताओं का सम्मेलन अभी नई दिल्ली में आयोजित किया गया। तो इस क्वेश्चन का बी ऑप्शन सही है। अच्छा, अभी 25 अप्रैल को ही विश्व मलेरिया दिवस भी मनाया गया, ये भी आप याद रखिए। 25 अप्रैल को ही विश्व मलेरिया दिवस भी मनाया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में डीआरडीओ और भारतीय नौसेना ने कहा बैलिस्टिक मिसाइल डिफेंस इंटरसेप्टर का सफल परीक्षण किया है? तो अभी उड़ीसा के तट पर बंगाल की खाड़ी में डीआरडीओ और भारतीय नौसेना ने बैलिस्टिक मिसाइल डिफेंस इंटरसेप्टर का सफल परीक्षण किया। तो इस क्वेश्चन का ए ऑप्शन सही है। अब उड़ीसा, तो ये है मैप में उड़ीसा। उड़ीसा की कैपिटल क्या है? भुवनेश्वर। उड़ीसा के चीफ मिनिस्टर कौन है? नवीन पटनायक। और उड़ीसा के गवर्नर कौन है? गणेशी लाल। अच्छा, उड़ीसा में है व्हीलर द्वीप और व्हीलर द्वीप का नाम बदल के एपीजे अब्दुल कलाम द्वीप रखा गया है। उड़ीसा दिवस या उत्कल दिवस कब मनाया जाता है? 1 अप्रैल को। अभी उड़ीसा के मुख्यमंत्री ने भारत का पहला heavy lift logistic drone launch किया। उड़ीसा में जून 2023 में इंटरकॉन्टिनेंटल फुटबॉल कप की मेजबानी करेगा। उड़ीसा सरकार द्वारा गंधमर्दन हिल रेंज को बायोडाइवर्सिटी हेरिटेज साइट घोषित किया गया है। अच्छा, उड़ीसा में सुनावेड़ा वाइल्ड लाइफ सेंचुरी है, कोठागढ़ वाइल्ड लाइफ सेंचुरी है, नलवन वाइल्ड लाइफ सेंचुरी है, वैसीपल्ली वाइल्ड लाइफ सेंचुरी है, गहिर मठ वाइल्ड लाइफ सेंचुरी है और चिल्का लेक है। चिल्का लेक भारत की सबसे बड़ी खारे पानी की लेक है। उड़ीसा में लिंगराज टेम्पल है, कोणार्क टेम्पल है और जगन्नाथ टेम्पल है। उड़ीसा में रसीकुलिया बीच है और गोल्डन बीच है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में माणा को पहला भारतीय गाँव घोषित किया गया है, यह किस राज्य में है? तो माणा ये उत्तराखंड का एक गाँव है और अभी इसे बॉर्डर रोड ऑर्गेनाइजेशन द्वारा पहला भारतीय गाँव घोषित किया गया। तो इस क्वेश्चन का सी ऑप्शन सही है। बॉर्डर रोड ऑर्गेनाइजेशन ने माणा गाँव के एंट्री पॉइंट पर यह बोर्ड लगा दिया है पहले भारतीय गाँव का। तो अब इसे पहला भारतीय गाँव घोषित किया गया है। पहले क्या था, ये लास्ट बॉर्डर पे है इसलिए इसे लास्ट गाँव बोला जाता था। लेकिन लास्ट ईयर प्रधानमंत्री मोदी ने यहाँ विजिट किया, उसके बाद ये घोषित किया कि जितने भी बॉर्डर पर गाँव हैं इनको लास्ट गाँव न बोल के पहला गाँव बोला जाए और इनका डेवलपमेंट किया जाए। तो माणा को पहला भारतीय गाँव घोषित किया गया है। अब ये उत्तराखंड में है, तो ये है मैप में उत्तराखंड। उत्तराखंड की कैपिटल है देहरादून। उत्तराखंड के चीफ मिनिस्टर हैं पुष्कर सिंह धामी और उत्तराखंड के गवर्नर हैं गुरमीत सिंह। अभी पशु संरक्षण के लिए उत्तराखंड के मुख्यमंत्री ने अ हेल्प कार्यक्रम शुरू किया। पशु चिकित्सा और आयुर्वेद पर अंतर्राष्ट्रीय आयुर्वेद सम्मेलन का उद्घाटन हरिद्वार में हुआ। उत्तराखंड सरकार ने राज्य के कार्यकर्ताओं के लिए 10% क्षैतिज आरक्षण की घोषणा की। उत्तराखंड के विधानसभा भवन में फूलदेही उत्सव मनाया गया है। अच्छा, उत्तराखंड में जिम कॉर्बेट नेशनल पार्क है। ये भारत का सबसे पुराना नेशनल पार्क है, सबसे पुराना है इसीलिए इसका पूर्व नाम पूछा जाता है। इसका पूर्व नाम है हैली नेशनल पार्क। उत्तराखंड में राजाजी नेशनल पार्क भी है। उत्तराखंड में फूलदेही त्योहार मनाया जाता है। फूलों की घाटी उत्तराखंड में है और हरेला पर्व भी उत्तराखंड में मनाया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में किस आईआईटी के वैज्ञानिकों ने टाइम बम लिक्विड मार्बल विकसित किया है? तो अभी आईआईटी गुवाहाटी के वैज्ञानिकों ने टाइम बम लिक्विड मार्बल विकसित किया। तो इस क्वेश्चन का बी ऑप्शन सही है, टाइम बम लिक्विड मार्बल। इसका इस्तेमाल कैंसर और मधुमेह जैसी बीमारियों के इलाज में किया जाएगा। अब आईआईटी की बात है तो अभी आईआईटी मद्रास तंजानिया में अपना पहला अंतर्राष्ट्रीय परिसर स्थापित करेगा। टचलेस बायोमेट्रिक सिस्टम विकसित करने के लिए आईआईटी बॉम्बे ने यूआईडीएआई के साथ साझेदारी की। आईआईटी मद्रास ने दूध में मिलावट का पता लगाने के लिए उपकरण विकसित किया है। आईआईटी रुड़की के वैज्ञानिकों ने नए जीवाणुरोधी अणु IITR double zero six nine three की खोज की। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में किसे प्रतिष्ठित गोल्डमैन पर्यावरण पुरस्कार से सम्मानित किया गया है? तो अभी एलेसेंड्रा कोराब को प्रतिष्ठित गोल्डमैन पर्यावरण पुरस्कार से सम्मानित किया गया। तो इस क्वेश्चन का सी ऑप्शन सही है। ये हैं अमेजन की स्वदेशी महिला एलेसेंड्रा कोराब और इनको अभी प्रतिष्ठित गोल्डमैन पर्यावरण पुरस्कार से सम्मानित किया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में प्रधानमंत्री मोदी ने कहा वंदे भारत एक्सप्रेस को हरी झंडी दिखाई है? तो प्रधानमंत्री मोदी ने केरल के तिरुवनंतपुरम में केरल की पहली वंदे भारत एक्सप्रेस को हरी झंडी दिखाई। तो इस क्वेश्चन का बी ऑप्शन सही है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में किसने डीपीआईआईटी के सचिव का पदभार ग्रहण किया है? तो डीपीआईआईटी इसके सचिव का पदभार अभी राजेश कुमार सिंह ने ग्रहण किया। तो उस क्वेश्चन का सी ऑप्शन सही है। ये हैं राजेश कुमार सिंह और इन्होंने ही डीपीआईआईटी यानी कि department for promotion of industries and internal trade के सचिव का पदभार ग्रहण किया। अभी टाटा इलेक्ट्रॉनिक्स द्वारा रणधीर ठाकुर को एमडी एंड सीईओ के रूप में नियुक्त किया गया। हिमाचल प्रदेश हाईकोर्ट के कार्यवाहक मुख्य न्यायाधीश के रूप में जस्टिस तरलोक सिंह चौहान को नियुक्त किया गया। मद्रास हाईकोर्ट के अतिरिक्त न्यायाधीश के रूप में जस्टिस बट्टू देवानंद ने शपथ ली है। एलआईसी ने चीफ इन्वेस्टमेंट ऑफिसर के रूप में रत्नाकर पटनायक को नियुक्त किया है। सुजुकी मोटरसाइकिल इंडिया ने केनिची उमेदा को नया एमडी नियुक्त किया और टाटा पावर ने प्रबीर सिन्हा को एमडी एंड सीईओ के रूप में नियुक्त किया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में भारत और किस देश के तटरक्षक बल नई दिल्ली में उच्च स्तरीय बैठक करेंगे? तो अभी अपने देश भारत और दक्षिण कोरिया के तटरक्षक बल नई दिल्ली में उच्च स्तरीय बैठक करेंगे। तो इस क्वेश्चन का बी ऑप्शन सही है। अब साउथ कोरिया, तो ये है मैप में साउथ कोरिया। आप इस मैप में नीचे की तरफ देखो, ये है साउथ कोरिया। साउथ कोरिया की कैपिटल क्या है? सियोल। साउथ कोरिया की करेंसी क्या है? South Korean won. और साउथ कोरिया के प्रेजेंट टाइम पे प्रेसिडेंट कौन है? यून सुक योल। अच्छा, अभी साउथ कोरिया दुनिया के सबसे बड़े चिप सेंटर का निर्माण करेगा। ओसेनिक सिटी नामक तैरता हुआ शहर साउथ कोरिया में स्थापित किया जा रहा है। यून सुक योल ये साउथ कोरिया के नए राष्ट्रपति बने हैं और स्पेस एक्स ने साउथ कोरिया के सैन्य उपग्रह एनासिस टू को सफलतापूर्वक लॉन्च किया है। नॉर्थ कोरिया और साउथ कोरिया को डिवाइड करने वाली लाइन को क्या कहते हैं? Thirty eighth parallel. Next question है, हाल ही में किसे न्यूयॉर्क सिटी के जातिगत न्याय सलाहकार मंडल का सदस्य बनाया गया है? तो अभी उदय तंवर को न्यूयॉर्क सिटी के जातिगत न्याय सलाहकार मंडल का सदस्य बनाया गया। तो इस क्वेश्चन का सी ऑप्शन सही है। ये हैं उदय तंवर। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में एसबीआई ने कहा अपनी चौथे स्टार्टअप केंद्रित शाखा का उद्घाटन किया है? तो अभी एसबीआई ने मुंबई में अपनी चौथी स्टार्टअप केंद्रित शाखा का उद्घाटन किया। तो इस क्वेश्चन का ए ऑप्शन सही है। अब एसबीआई यानी कि स्टेट बैंक ऑफ इंडिया, इसकी स्थापना कब हुई? 1955 में। इसका हेडक्वार्टर कहां पे है? मुंबई में। और इसके प्रेजेंट टाइम पे चेयरपर्सन कौन है? दिनेश कुमार खारा।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में शारजाह स्टेडियम में किस भारतीय खिलाड़ी के नाम पर एक स्टैंड का नाम रखा गया? तो शारजाह स्टेडियम में अभी सचिन तेंदुलकर के नाम पर एक स्टैंड का नाम रखा गया। तो इस क्वेश्चन का से ऑप्शन सही है। एक्चुअल में अभी सचिन तेंदुलकर का बर्थडे था, इनके बर्थडे पर सिडनी क्रिकेट ग्राउंड में एक गेट का नाम रखा गया और शारजाह क्रिकेट ग्राउंड में एक स्टैंड का नाम इनके नाम पर रखा गया है। अब लास्ट वीडियो के क्वेश्चन का आंसर। लास्ट वीडियो में मैंने आपसे क्वेश्चन पूछा था कि हाल ही में किस देश में जेतगढ़ी पर्व मनाया गया? तो अभी नेपाल में जेतगढ़ी पर्व मनाया गया, यानी कि इस क्वेश्चन का ए ऑप्शन सही था और लगभग सभी स्टूडेंट ने इसका आंसर सही दिया। मोस्टली स्टूडेंट ने इसके बारे में डिटेल में लिखा, मैं आपको एक बार फिर बोलूंगा, क्वेश्चन के बारे में आपको जितना ज्यादा से ज्यादा पता हो आप लिखा करो, क्योंकि जो चीजें आप लिख देते हो फिर उन्हें आप कभी नहीं भूलते। अब आपके लिए आज का क्वेश्चन, आपके लिए आज का क्वेश्चन है, हाल ही में कहाँ खोंगजोंग दिवस मनाया गया है? चार ऑप्शन दिए गए हैं, इनमें से आपको अपना आंसर बताना है। और इसके अलावा हम हमारे फेसबुक पेज पर previous year question daily post करते हैं, तो आप फेसबुक पर नेक्स्ट एग्जाम सर्च करके हमारा फेसबुक पेज ज्वाइन कर सकते हैं, क्योंकि प्रीवियस ईयर क्वेश्चन आपको बहुत हेल्प करते हैं। अगर आपको किसी क्वेश्चन में कोई डाउट होता है या आपको अपने करियर से रिलेटेड भी कोई प्रॉब्लम है तो आप इंस्टाग्राम पर Indresh R C, I N D R E S H R C, Instagram पर इंद्रेश आर सी सर्च करके आप मेरे साथ जुड़ सकते हैं और कोई भी डाउट, कोई भी confusion without any hesitation discuss कर सकते हैं। अच्छा, आज की इस वीडियो का आप टारगेट जरूर याद रखना। आज की इस वीडियो का टारगेट है 40 या लाइक का। तो अगर ये वीडियो आपको अच्छा लगा है, हेल्पफुल लगा है, तब आप इस वीडियो को लाइक और शेयर जरूर किया करो। और आपके पास जो भी स्टडी रिलेटेड व्हाट्सएप और फेसबुक ग्रुप हैं उनमें आप इस वीडियो को शेयर जरूर कर दिया करो। तो ये था आज का हमारा Current Affairs का वीडियो। आपको ये वीडियो कैसा लगा प्लीज कमेंट बॉक्स में जरूर बताना। और अगर अभी तक भी आपने हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो इसे आप सब्सक्राइब जरूर कर लीजिए। आपको इस चैनल से निश्चित ही मदद मिलेगी। जब भी आप इसे सब्सक्राइब करेंगे तो बराबर में एक बेल आइकन बन के आएगा, आप उस बेल आइकन पर जरूर क्लिक कर लें, जिससे कि आपको डेली मॉर्निंग में Current Affairs की वीडियो मिलती रहे। Next exam always with you. Thanks for watching.